हिमाचल प्रदेश क्रिकेट स्टेडियम का मैदान है। रिसेंटली यहाँ पर रणजी ट्रॉफी के चार मैचेस हुए थे इसी साल। नौ फरवरी को यहाँ पे लेटेस्ट मैच हुआ था, हिमाचल प्रदेश वर्सेस दिल्ली का मैच था। और जितना मैंने सुना जॉनी बेयरस्टो ने कहा था ये रणजी ट्रॉफी वाली यूज्ड पिच है, तो लेटेस्ट यहाँ पे एचपी वर्सेस दिल्ली का मैच हुआ था नौ फरवरी को, तो शायद वही पिच का इस्तेमाल किया जा सकता है इस गेम के अंदर। 264 बना दस विकेट के नुकसान पे। फिर दूसरी टीम 319 बनाती है, 169, 217, 482, 184, 238, 271। तो मोस्टली जो मुझे लग रहा है कंडीशंस देख के इस मैच के अंदर, वैसे तो कहीं भी एशिया के अंदर मैच हो रहा हो सब पहले टॉस जीते हैं, बैटिंग करते हैं, बट इस गेम में शायद बॉलिंग भी की जा सकती है ड्यू टू द दो कारण से। एक तो बहुत ठंडा मौसम है वहाँ पर, मार्च महीने के अंदर अभी भी पाँच छः डिग्री सेल्सियस होना भाई क्या कहना, मतलब अलग ही वेदर है यहाँ पर। तो ये एक रीज़न है। सुबह ठंडी हवा चलेगी और उस हवा की वजह से, सर्दी की वजह से बॉल स्विंग हो सकती है सुबह के टाइम पे। इंडिया एक मैच यहाँ पर खेली, आज तक इस भी एक ही टेस्ट मैच हुआ था अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, जिसमें Jaddu player of the match बना था, उसमें इंडिया जीती थी। इंग्लैंड पहली बार खेलेगी। और जो रिसेंटली रणजी के मैच हुए थे, तीन मैचेस बैटिंग फर्स्ट, एक मैच यहाँ पर बैट सेकंड करते हुए जीता गया था। इंडिया का होम ग्राउंड है। और जो लास्ट मैच यहाँ पे हुआ था ना भाई साहब रणजी का, छत्तीस विकेट गिरे थे उसमें, छत्तीस छत्तीस के छत्तीस विकेट्स निकाले थे फास्ट बॉलर्स ने, एक भी विकेट स्पिनर का नहीं था। और जो पिछले चार मैचेस यहाँ पर रणजी के हुए हैं, एट्टी थ्री विकेट पेसर्स के, छः विकेट स्पिनर्स का। तो थोड़ी सी अजीब सी कहानी रही है, बट देखते हैं, ये रणजी ट्रॉफी नहीं है, इंटरनेशनल मैचेस है, बट जो कंडीशंस ऑफ पेसर्स के फेवर में जा सकती है, क्योंकि pacers had a good Ranji season recently, but let's see. ये देखो रोहित शर्मा जी पिच को निहार रहे हैं, तो मेरे को तो पाटा विकेट लग रहा है अभी इस पिच को देखने में। ये दो दिन पहले की पिच की फ़ोटो है, मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ छः तारीख को मैच, सात तारीख को पिच की फ़ोटो पाँच तारीख की ली गई है। ये देखो आप, इस तरह से यहाँ ट्रैक दिखा है, पान बाहर तगड़े हैं ये लोग। बाउंस कंपैरिजन तो धर्मशाला पे आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, हाई ऑल्टीट्यूड पे स्टेडियम है। अब जायसवाल यहाँ पे छक्का मारेंगे ना, वो बॉल एक दो स्टैंड्स दूर जाएगी, दस से आठ मीटर और ट्रेवल करेगी। देखो आप, ये स्टेडियम का व्यू है, one of the most picture stadium भाई, वादियों के अंदर स्टेडियम है हिमाचल प्रदेश। पीछे आपको यहाँ पे एक पर्वतमाला दिख जाती है, क्या बोलते थे इस पर्वतमाला को, दिमाग से निकल गया, मैंने गूगल किया था वर्ल्ड कप के टाइम पे। Himachal Pradesh stadium mountain range, इसको धौलाधर ऐसे कुछ बोलते थे, क्या कहते हैं यार इसको, जी हाँ सही कहा था मैंने, धौलाधर रेंज है जो आपको पीछे पर्वतमाला दिख रही है, श्रृंखला दिख रही है, ये बड़ा प्यारा स्टेडियम है। ये दिख रही है ना आपको चादर सफ़ेद पहाड़ के ऊपर, ये क्या स्टेडियम है यार। ये स्पेशल विजुअल रिपोर्ट है from the H P C A cricket stadium Dharamshala. कैसी लगी बताना मेरे को कमेंट करके, चैनल भी सब्सक्राइब कर लो। मेरे हिसाब से अभी कोई क्लैरिटी पिच की नहीं है कि पिच कैसी रहेगी। रिसेंटली जो हमने मैचेस देखे उनके अंदर रणजी के अंदर पेसर्स को एडवांटेज मिला था। कंडीशंस के हिसाब से जो सर्दी है यहाँ पर पेसर्स को हेल्प मिल सकती है, स्विंग होगी गेंद नहीं, ये मेरे को लग रहा है। और अगर पिच में कुछ बदलाव हुआ कल सुबह जो Pitch Report आएगी उसके हिसाब से मैं आपको अपडेट दे दूंगा, बट मेरे को लग रहा है पेसर्स के लिए ये मैच अच्छा हो सकता है।